हेलो एवरिवान, वेलकम टो माई चैनल, देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको बिल्कूल ही नए डिजाइन का ये डॉर्मेट बनाना सिखाऊंगी, ये देखिए, ये मैंने इसमें टू कलर का यूज गिया है, और ये फ्रेंड्स 10 कली में ये बनके कम्पलीट होगा, 10 कली बने हमने इसका कलर चेंज किया है, ये कली हमारी रेड कलर से थी, उपर वाइट कलर से फ्लावर था, तो अगली कली हमने वाइट से बनाई है, और उपर का फ्लावर रेड से बनाया है, इस तरह से आप बनाओगे तो बहुती सुन्दर इसकी लुकाएगी, और अगर आपको एक केकल्ING अंदर एक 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 कलर बनाना है तो ऐसे भी आप इसे बना सकते हैं इसे बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स सबसे पहले देखिए हम इसे फंदे डाल लेंगे इसमें मैंने मुझ में नमबर की निडल्स का बनाईे और साड़ी और चुन्नी से भी आपी से बना सकते हैं सबसे पहले हम इसमें एक नोट लगा लेंगे यह देखिए थ्रेड को लेफ्ट हैंड में पकड़ लेंगे राइट हैंड में नीडल पकड़ लेंगे एक फंदा हमारा नोट से हो गया और ऐसे हम इसमें फंदे डाल लेंगे देखिए बहुत यह आसान तरीके के फंदे हैं फ्रेंड से यह देखिए जैसे आपको डालने आते हैं आप वैसे भी डाल सकते हो यह पिगरर्स के लिए बता रही हूं मैं यह देखिए तो friends मैं इसमें 22 फंदे डाल लूँगी आप इसे बड़ा भी बना सकते हैं 40 फंदे का सेम तरीका है बनाने का ये देखिए तो friends मैं इसमें 22 फंदे रेड से डाल लूँगी और 2 फंदे मैं वाइट कलर से डाल लूँगी तो मैं ये इसमें फंदे डाल लेती हूँ, फिर मैं आपको आगे का बताऊंगी तो अगर आपके पास मोटी उन है तो आप डबल मत करना, मैंने इसको डबल किया है, पतली थी इसलिए और फिनेट्स अगर ये डिजाइन आपको पसंद आएगे तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफकेशन आपको सबसे पहले मिले, देखे सबसे पहले हम इसमें एक सिम्पल नोट लगा लेंगे, ये देखे, राइट हैंड में निटल ले लेंगे, लेफ्ट में थ्रेड पकड लेंगे, और ऐसे मैं इसमें फंदे डालोंगे, देखे, ध्यान से देखे, बहुत ही आसान तरीके के फंदे हैंगे इसमें, ये देखे, चार, पांच, एक हमारा नोट से हो गया, चार हमने डाल लिए, पांच, ये देखे, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, ऐसे इमें इसमें, फ्रेंड्स, बाइस फंदे डाल लेती हूँ, और दो फंदे मैं वाइट कलर से डालोंगी, तो मैं इसमें फंदे डाल लेती हूँ, ये देखे, बाइस फंदे फ्रेंड्स मैंने ये डाल लिए हैं, और दो फंदे मैंने वाइट डाल लिए हैं, आप देखे, फर्स रो से ही हम अपना इसमें डिजाइन स्टार्ट कर देंगे ज्यान से देखिए एक यह तो दो फंदे मैंने बना लिए इसमें आग्ये फ्रेंड्स हम ज्यान से देखिए दो फंदे हम इसमें और बना लेंगे फिर देखिए और सारे इफंदे में उल्टे उल्टे बनाके इस रोकों में कप्लेट करूँगे दो रोव आप इसमें सिंपल भी बना सकते हैं फ्रेंड्स ये ऐसे ही बनाके उल्टी तरफ से और सीदी तरफ से और फिर आप थार्ड रो से भी आप इस डिजाइन को स्टाट कर सकते हैं ये देखिए ये पूरी रो में ऐसे ही हम उल्टा उल्टा बना लेंगे बहुत आसान डिजाइन है आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हो राउंड शेप में बनेगा और आप इसको बड़ा भी बना सकते हो दो फंदे हम पिछे छोड़ देंगे और हम यहीं से पलट लेंगे जान से देखिए फस्ट वाले को ऐसे ही उतार लेंगे और यह पूरी रो हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाएंगे यह हमारी सीदी साइड बनेंगी फ्रेंड से यह देखिए सीदी साइड से जो फंदे जिस कलर के होंगे हम हर बार उसी कलर से बनाएंगे जब भी हम चेंज करेंगे तो दूसरी साइड से करेंगे यह हमारी सीधी साइड है, राइट साइड है, इस साइड हर बार जो फंदा जिस कलर का होगा, उसी कलर से बनेगा, इस चीज़ का आप द्यान रखिए, यह देखिए, इसको थ्रेड को हम पीछे कर देंगे, द्यान से देखिए, और पीछे से ऐसे क्रोस करके, यह देखिए, आगे लेके आएंगे और ये फंदे हम वाइट से बना देंगे, ध्यान से देखिए, किनारे बाले को हम सीधा बनाएंगे हर बार आप देखिए एक बार दूसरी गरोबी एक बार देख लीजे, इस साइड से हम इसको ऐसे ही उतार लेंगे दो फंदे डाल ले थे तो हमने इसमें एड़ कर लिये थे देखिए दो हम इसमें और एड़ कर लेंगे अब हम रेड़ से बनाएंगे यह देखिए और फिर से लास्ट में दो फंदे छोड़ देंगे दो फंदे फिर से छोड़ दिये यहीं से वापस मुड़ जाएंगे राइट साइड से जो जैसा होगा वैसा ही बनाएंगे इस साइड से फ्रेंड्स हम दो फंदे हम अंदर की तरफ बढ़ेंगे इसकली को हम वाइट वाली को अंदर की तरफ लेके आएंगे फिर पीछे से दो-दो फंदे छोड़ देंगे तो मैं यह बना लेती हूँ फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगी बिल्कुल हम बीच सेंटर में आ जाएंगे इधर से अंदर की तरफ बढ़ेंगे इधर से फंदे दो-दो छोड़ेंगे तो मैं इसको बना लेती हूँ यह देखिए यहां तक मैं फ्रेंड्स आ गई हूँ दो-दो फंदे छोड़ते हुए अब देखिए फस्ट वाले को उतार लेंगे आप इसको जितना मर्जी बढ़ा बनाना चाहूँ उतना ही आप इसे बढ़ा बना सकते हैं लेकिन आप इसमें जोड़े के हिसाब से फंदे डालिएगा यह देखिए दो स्टेप हम और आगे बढ़ जाएंगे यहां तक हमारे फंदे छूट गई हैं आप देखिए अब यह आगे के फंदे हम एक बार सारे ही बना लेंगे जो हमने दो-दो करके छोड़ रखे हैं यह सारे ही फंदे हम बना लेंगे एंड तक यह देखिए ऐसी इसकी शेप आई है आप इसको 40 फंदे का बना सकते हो फ्रेंड जितना भी आप बड़ा बनाना चाहो उतना ही आप इसमें बड़ा बना सकते हो इस साइड अंदर की तरफ इसकली को लेके चलिए और पीछे दो-दो फंदे आप छोड़ हमारी हाफ कली बन गई है राइट साइड से जो जैसा होगा मैं वैसा ही बना के इस रो को कम्प्लीट करूँगी यह देखिए यह रो मैंने कम्प्लीट कर ली है किनारे वाले को सीधा बनाया है और ऐसे हमारी किनारे की फिनिशिंग आएगी अब देखिए फ्रेंड हाफ कल से ऊपर की तरफ आएंगे तो कैसे आएंगे देखिये है यह देखिए यह दो फंदे में रेड से बना दूंगे अब हम उपर की तरफ जाएंगे यह देखिए दो फंदे रेड से बना दिये और यह सारे ही फंदे हम बना लेंगे दो फंदे लास्ट में छोड़ देंगे बहुत ओजी डिजाइन आ फ्रेंड्स बिगनर्स भी इसको आसानी से बना सकते हैं और साड़ी और चुन्नी से भी हम इस डिजाइन को बहुत ही अच्छे से बना सकते हैं ये देख़िये अगर आपको साड़ी और चुन्नी से बनाना है अगर आपको नहीं बनाना आए तो आप मुझे कोमेंट करके बता दीजिये मैं साड़ी और चुन्नी से भी आपको बना के दिखा दूगी यह देखिए यहां तक हम रेड के बना लेंगे उस साइड करेंगे पिछे से ऐसे क्रोस करके आगे लेके आएंगे और इस रो को हम कम्पलीट करेंगे यह देखिए कली हमारी उपर की तरफ अब जाएगी एक बार देख लीजिए फिर मैं इसको पूरा करके दिखाऊंगी अब यह देखिए फ्रेंड्स यह हमाने दो फंदे थे वाइट जो हम नीचे से लेके चले थे यह हमारे दो फंदे ही बचने तक मैं यह सारे फंदे हमारे रेड के हो जाएंगे दो फंदे उपर हमारे रेड के बच जाएंगे तो ऐसे इस डिजाइन को हमने उपर की तरफ लेके आना है आप देखिए वाइट फंदे हमारे गटने शुरू हो गई हैं ये दो और मैं रेड गलर से बना दूंगे और पीछे हम ऐसे ही दो-दो करके फंदे छोड़ते हुए आएंगे जैसे हमने पहले छोड़े थे ऐसे ही पीछे दो-दो फंदे छोड़ते हुए आएंगे और कली को उपर की तरफ लेके जाएंगे यहीं से वापस मूड़ जाएंगे दो फंदे और छोड़ दिये यह दो हम उपर की तरफ आएंगे यहां तक मैं इसको बना लेती हूँ दो फंदे मेरे बच जाएंगे उसके बाद फिर मैं आपको आगेगा दिखाऊंगे यह देखिए अगर फ्रेंड्स आपको यह अंदर वाले फ्लावर एक ही कलर के बनाने हैं और यह बाहर वाला फ्राउंड पूरे राउंड में हमारा ऐसे ही चलेगा अगर आपको ये white वाले बनाने है और अंदर के जो कली है ये red से बनानी है तो आप ऐसे ही बनाते जाएगे जहांसे हमने starting की थी वहीं पे हम आ गई है 22 फंदे हमने डाल ले थे, 2 फंदे हमने white के डाल ले थे तो ये first वाली row हमारी फिर से ऐसे ही start हमारा design हो जाएगा और जो ये हमारी red से कली बनी हुई है यहाँ पे हमारा white आ जाएगा अगली कली में ये देखिए जैसे भी आपको पसंद हो पहले जो मैंने video डाल रखी friends अपने channel पे वो ऐसे डाल रखी अंदर की कली एक color की और बाहर ये पूरे round में ये उपर का flower एक color का black और yellow में बनाया था आप देख सकते हैं मेरे channel पे और अब मैं ये change करके बताऊंगी तो देखिए दो फंदे ये हमारे जो white के डाले थे ये हम red कर लेंगे ध्यान से देखिए और ये वाले 22 फंदे हम white से करतेंगे इस रो में हम अपना color चेंज कर लेंगे ये देखिए जो हमने दो दो करके फंदे छोड़ रखे हैं यहां तक देखिए ये फंदे हम सारे ही ये हमारे फंदे भी बन जाएंगे और हमारे फंदों का color चेंज भी हो जाएगा ये देखिए बहुत सुंदर डिजाई ना फ्रेंड्स आप इसे मल्टी कलर में भी बना सकते हो अलग-अलग कली अलग-अलग कलर से वह भी बहुत सुंदर लगता है अपनी 24 से आप इसमें color contrast लगाए ये देखिए पूरे हमने color इसमें चेंज कर लिया है ये देखिए राइट साइड से इस रोकों मैं ऐसे ही उतार के मैं complete करूंगी जो जैसा है मैं वैसा ही बना लूँ देखिए किनारे वाले को आप सीधा बनाईए ये देखिए ये हमने फंदों का color चेंज कर लिया है अब एक बार ओड़ देखिए ऐसे ही उतार लेंगे ये दो फंदे हैं स्टार्टिंग करके देऊंगी फ्रेंड्स में आपको अगली कली की ये देखिए एक दो हो गए वर तीन हो गए और ये चार दो तो फंदे हम अंदर की तरफ बढ़ेंगे सेम है बिल्कुल हमाने फंदों का color हमारा चेंज हो गया है बिल्कुल जो हमने नीचे बनाया था उसी pattern के साथ हम ये बनाएंगे कली एक बार हम अंदर की तरफ जाएंगे फिर हम बाहर की तरफ आएंगे ये देखिए दो फंदे हम पीछे छोड़ देंगे सेम तरीका है बनाने का ये देखिए राइट साइड से जो जैसा है मैं वैसा ही बना लूँगी देखिए ये कली हमारी complete होगी दूसरी की हमने starting कर ली है इसको मैं complete करके आपको दिखाऊंगी कि इस की look कैसे आएगी तो मैं इस कली को complete क करूँगी फ्रेंड्स एक बार मैं इसको अंदर की तरफ लेके जाऊंगी दो दो फंदे पीछे छोड़ दूँगी जैसे हमने नीचे किया था और फिर हम उपर की तरफ लेके आएंगे और फिर से एक बार हम बना लेंगे फिर से दुबारा से दो दो फंदे छोड़ने start कर दी है यह देखिए हमारा कलर दोनों चेंज हो गई है जहां पर रेड था महां पर वाइट आ गया जहां पर पाइट था महां पर रेड आ गया ऐसे हमें कलर चेंज करेंगे अब फिर से देखिए यह हमारे दो रेड हैं जैसे हमने starting की थी ऐसे ही हम अपने फंदे बना लेंगे यह देखिए सबसे पहले फ्रेंड हमने यहाँ पर वाइट फंदे लिये थे फिर हमने यहाँ पर चेंज किये वाइट के रेड कर लिये दो बच गए तब अब फिर से दो हमारे जब यह रेड बचे हैं तो फिर से जैसे हमने starting की थी ऐसे ही हम अपने फंदे बना लेंगे इसी तरह आप यह फंदे चेंज करते हुए हर कली के बाद इस डिजाइन को आप complete कर ये बहुत सुंदर डिजाइन है फ्रेंड से बहुत सुंदर लगता है बनने के बाद टैन फ्लावर बनेंगे इसमें दो मैंने complete करके आपको दिखा दिये हैं बहुत सुंदर डिजाइन है आप एक बाद इसको जुरू ट्राइ करना 40 फंदे का भी आप इसे बना सकते हो तीस फंदे का भी आप इसे बना सकते हो वह आपके अपनी 24 है अगर पूजा कासन आपको बनाना है तो आप 40 फंदे का इसको बनाईए कैसे भी फंदे डाले या 40 फंदे एक कलर के डाल लीजिए 2 फंदे उपर डाल लेना 42 फंदे का बना लीजिए या 38 फंदे 38 फंदे अंदर डाल लेना और 2 फंदे आप उपर दूसरे कलर के डाल लेना ये देखिए फिर से हमने चेंज कर लिया है जैसे नीचे था ऐसे ही इस कली की तरह हैं फिर हम ये बनाएंगे इसके उपर फिर हम ऐसी ही कली बनाएंगे तो फ्रेंड्स ऐसे ही बनाते हुए हम इसे कम्प्लीट करेंगे तो आप कोई डिजाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए पसंद आया है तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ थैंक यू